Next step is migration of pronuclei and amphimixis. अब Fertilisation का प्रोसेस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया था। Fertilisation में जो स्पर्म था वो एंटर कर गया था ओवम के अंदर। अब जहाँ से ओवम के अंदर स्पर्म एंटर करता है वहाँ पे क्या होता है, एक छोटा सा उभार बन जाता है जिसके अंदर मेम्ब्रेन चारों तरफ होती है और बीच में साइटोप्लाज्म भरा हुआ होता है। जैसे यहाँ से स्पर्म ने एंटर किया तो यहाँ पे कोन फॉर्म हो जाता है। इस कोन को क्या कहते हैं, एक्टिवेशन या Fertilisation कोन। तो ये है Fertilisation कोन। इसके अंदर आ जाएगा स्पर्म। तो स्पर्म का सारे जो भी पार्ट होता है वो ओवम के अंदर एंटर नहीं करता, लाइक टेल पार्ट है वो एंटर नहीं करेगा, सिर्फ क्या सिर्फ क्या एंटर करेगा, जो न्यूक्लियस है न्यूक्लियस एंटर करेगा, और न्यूक्लियस के साथ सेंट्रियोल्स जो नेक वाले पार्ट में प्रेजेंट थे एंड माइटोकॉन्ड्रिया थोड़े बहुत जो मिडल पीस में प्रेजेंट थे वो ही एंटर करेंगे। तो स्पर्म का न्यूक्लियस कहाँ जाएगा, Fertilisation कोन के अंदर आ जाएगा और इसका जो सेंट्रियोल है एंड जो माइटोकॉन्ड्रिया है वो इसके पीछे रहेंगे। अब जैसे जैसे ये है, जैसे ही Fertilisation हुआ वैसे ही जो सेकेंडरी oocyte थी वो चेंज हो गई, डिवाइड हो गई और क्या बना लिया उसने, ओवम, और ओवम का न्यूक्लियस होगा ये। तो जो स्पर्म का न्यूक्लियस है वो आगे मूव करेगा, कहाँ तक आएगा वो, जो ओवम का न्यूक्लियस है वहाँ तक आएगा और उसके साथ बाद में फ्यूज़ हो जाएगा। ये था हैप्लोइड एन स्पर्म का न्यूक्लियस और ओवम का न्यूक्लियस भी क्या था, हैप्लोइड एन। जब दोनों फ्यूज़ हो जाएंगे तब क्या बनेगा, डिप्लॉइड न्यूक्लियस फॉर्म हो जाएगा। अब जैसे ही ये मूव करना स्टार्ट करता है स्पर्म का न्यूक्लियस ओवम के न्यूक्लियस की तरफ, वैसे ही ये 180 डिग्री पे घूम जाता है, यानी इसके जो माइटोकॉन्ड्रिया और सेंट्रियोल थे वो तो आगे आ जाते हैं और ये खुद पीछे रह जाता है, यानी वो ओवम की डायरेक्शन में आगे आगे जाएंगे तो माइटोकॉन्ड्रिया एंड सेंट्रियोल आगे रहेंगे और न्यूक्लियस जो है वो उसकी पीछे रहेगा। और जैसे जैसे ये मूव करता जाएगा वैसे वैसे इसके न्यूक्लियस में चेंज आएंगे। इसका जो न्यूक्लियस है स्पर्म का वो फूल जाएगा, उसके अंदर जो क्रोमोसोम्स प्रेजेंट हैं वो फैल जाएंगे और ये एक बड़ा वेसिकल जैसा स्ट्रक्चर बना लेगा, जिसको क्या कहेंगे फिर, मेल प्रोन्यूक्लियाई। यानी जो न्यूक्लियस है किसमें चेंज हो जाएगा, मेल प्रोन्यूक्लियाई में चेंज हो जाएगा। इसके साथ ही जो फीमेल न्यूक्लियस है, जो ओवम का न्यूक्लियस है, वो भी क्या हो जाएगा, साइज में बड़ा हो जाएगा, फूल जाएगा और वेसिकल का फॉर्म ले लेगा। उसको क्या कहेंगे फिर, फीमेल प्रोन्यूक्लियस। तो ये हो जाएगा मेल प्रोन्यूक्लियस एंड ये हो जाएगा फीमेल प्रोन्यूक्लियस। अब इन दोनों की फ्यूजन को क्या कहेंगे, एम्फीमिक्सिस। एम्फीमिक्सिस कहाँ पर होगा, तो जो माइक्रोलेसिथल या मीजोलेसिथल एग्स होते हैं, ऐसे एग्स जिसमें योक का अमाउंट बहुत कम होता है, बहुत कम यूज योक प्रेजेंट होता है, तो उसमें तो जो फीमेल प्रोन्यूक्लियाई है वो एग के सेंटर में ही प्रेजेंट होगा, तो एम्फीमिक्सिस भी कहाँ होगा, फिर सेंटर में ही होगा। स्पर्म सेंटर में जहाँ फीमेल प्रोन्यूक्लियाई प्रेजेंट है वहीं पर मेल प्रोन्यूक्लियाई आकर उसके साथ फ्यूज हो जाएगा और एम्फीमिक्सिस का प्रोसेस हो जाएगा। माइक्रोलेसिथल एंड मीजोलेसिथल एग्स में, पर जो मेगालेसिथल एग्स होते हैं जिसमें एक आधे से ज़्यादा जगह तो क्या योक ही प्रेजेंट होता है, तो ऐसे एग्स जिसमें बहुत सारा योक होता है तो इतना अमाउंट तो योक ने ही ले लिया, इतनी जगह योक ने ही घेर ली, और यहाँ पे क्या प्रेजेंट है फिर फीमेल प्रोन्यूक्लियाई प्रेजेंट है, तो जो मेल प्रोन्यूक्लियाई है वो इस एक सिरे पर ही आके फ्यूज़ होगा, तो एम्फीमिक्सिस कहाँ होगा, फिर मेगालेसिथल एग्स में एक सिरे पर ही होगा। अब ज़्यादातर एनिमल्स में क्या होता है, दो जो ये है मेल प्रोन्यूक्लियाई, ये है फीमेल प्रोन्यूक्लियाई, इन दोनों की जो मेम्ब्रेन्स हैं वो आपस में फ्यूज़ हो जाती हैं और दोनों का जो अंदर जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट है वो जेनेटिक मटेरियल भी आपस में फ्यूज़ हो जाता है और ये एन से क्या हो जाते हैं, डबल एन हो जाते हैं, डिप्लोइड कंडीशन में आ जाते हैं। ये तो नॉर्मल केसेस में होता है, पर किसी किसी ऑर्गेनिज्म में जैसे एनिलिड्स हैं या मोलस्क मोलस्क्स हैं, उनमें क्या होता है कि पूरी झिल्ली ही जो पूरी ही मेम्ब्रेन है वो ही हट जाती है, सिर्फ क्या रह जाता है, जेनेटिक मटेरियल रह जाता है सेल के अंदर। ये जेनेटिक मटेरियल फिर आपस में मिक्स हो जाता है और उसके बाद माइटोसिस का प्रोसेस होता है जिसमें स्पिंडल फाइबर बनते हैं और दोनों सेल्स डिवाइड हो जाती हैं। उसके बाद फिर क्या बन जाती है, दो जब सेल अलग अलग हो जाती हैं उसके बाद दोनों जो जेनेटिक मटेरियल है उसके चारों तरफ फिर बाद में मेम्ब्रेन फॉर्म हो जाती है। तो एक तो पहले ही थोड़ी सी मेम्ब्रेन हटी और दोनों का जेनेटिक मटेरियल मिल गया और मेम्ब्रेन पूरी मिल गई और एक न्यूक्लियस बन गया। इसके बाद फिर डिवीजन होगा, इसमें पहले ही मेम्ब्रेन्स फॉर्म होने से पहले ही डिवीजन हो जाएगा। अब वो Fertilisation की इंपॉर्टेंस क्या होती है, क्यों इंपॉर्टेंट होता है Fertilisation? तो Fertilisation की वजह से जो हैप्लोइड गैमेट्स थे वो दोबारा फ्यूज़ होकर क्या बना लेते हैं, डिप्लोइड न्यूक्लियस बना लेते हैं और डिप्लोइड जाइगोट का फॉर्मेशन कर देते हैं, जिससे chromosome number generation to generation same बना रहता है, ज़्यादा नहीं होता या कम नहीं होता। इसमें मेल एंड फीमेल दोनों के जो जेनेटिक मटेरियल हैं वो आपस में फ्यूज़ होते हैं, जिससे जो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होता है उसमें वेरिएशंस आ जाते हैं, अलग विभिन्नताएँ दिखती हैं। अब आगे जाके एग कैसे डेवलप होगा या एम्ब्रियो कैसे डेवलप होगा, उसमें क्लीवेज कैसे होगा, यानी वो डिवाइड कैसे होगा, ये सारा किस पे डिपेंड करता है, Fertilisation पे डिपेंड करता है। और Fertilisation के जस्ट बाद ही क्या बन जाती है, एग के चारों तरफ Fertilisation में मेम्ब्रेन बन जाती है, जिससे पॉलीस्पर्मी की कंडीशन रुक जाती है, यानी एक से ज़्यादा स्पर्म अंदर नहीं आ पाते, तो पॉलीस्पर्मी को रोकने के लिए भी Fertilisation क्या होता है, इंपॉर्टेंट होता है। तो ये थी इंपॉर्टेंस Fertilisation की।